एवरीवन कैसे हो आप सब? आई होप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे।
हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आई होप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज मैं दिखाने वाली हूँ कि मुझे मायके से क्या क्या मिला है। तो खुशी हो रही है बहुत दिखाने में। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ। एंड गाइस, कोई भी गलत कमेंट्स मत करना। तो यहाँ पे ना मैंने एकदम प्योर आवाज़ रख रखी थी, प्योर आवाज़ बोल रही हूँ, ओरिजिनल आवाज़ रख रखी थी। तो बच्चे ना चूचू कर रहे थे, चाचा मैं मैं, तो आवाज़ आ रही थी एक्स्ट्रा फालतू। तो फिर मैंने वॉइस ओवर को दाब दिया। तो गाइस, ये था हम बेटी का सूट था जो आपने सबसे स्टार्टिंग में देखा। एंड ये कुछ मुझे मम्मी ने सूट के कपड़े दिलाए थे कि मतलब गर्मियों के हिसाब से हैं, पर अभी मैं इनको सिलवाऊंगी नहीं, जब थोड़ा सा अब तो सीज़न चेंज हो गया है, तो जब गर्मी आ जाएंगी ना तो तब इनको मैं करवाऊंगी रेडी। तो ये कुछ सूट के कपड़े थे, तीन चार हैं, तो काफ़ी अच्छे थे, मेरी पसंद के ही हैं। और मुझे ना हमेशा मम्मी का जो मेरे लिए लेती है ना, पीछे भी आगे भी, मैं नहीं भी रहती हूँ ना गाइस, तो बताओ मैं आपको चलो आज बताती हूँ कि मैं, मेरी जो फैमिली है ना, मैं नहीं भी जाती हूँ ना और घर में मम्मी और भाभी अपने लिए कुछ लाती हैं तो वो मेरे लिए भी लेके आती हैं, मैं जाऊँ या ना जाऊँ। अब यहीं से अंदाज़ लगा लीजिए कि मेरी फैमिली कैसी है, मेरे मायके वाले कैसे हैं, मैं ऐसी फैमिली से हूँ, ठीक है। तो तारीफ़ नहीं कर रही, और जो लोग तारीफ़ करने लायक तो उनकी तारीफ़, और मेरी सारी फ्रेंड्स भी बोलती हैं कि हमें तुम्हारा मायका बहुत अच्छा लगता है। तो चलो पहले मैं आपको ना कपड़ों का इंट्रोडक्शन दे दूँ। तो ये साड़ी दी है मम्मी के लिए, यानी मेरी सासू माँ के लिए मम्मी ने, जो काफ़ी अच्छी है। और ये है एक कॉटन की साड़ी मेरे लिए, आ, जो मुझे अच्छी भी लगी है, लेकिन मुझे बस ये थोड़ा दिक्कत रहता है कि मुझे बांधनी नहीं आती, मुझे दूसरे के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है कि कोई मुझे मिल जाए तो बांधे। खैर जब इसको बांधेंगे तो कोई ना कोई मिल ही जाएगा फिर, लेकिन मैं अब सीखूंगी साड़ी बांधना। उसके बाद मैं दिखाती हूँ आपको मेरे बेटे के कपड़े। तो ये दो शर्ट हैं, और आपको गाइस पता ही होगा जो ब्रांडेड कपड़े होते हैं ना वो कितना कॉस्टली होते हैं। और पता है हम लोगों हम बड़ों से ज़्यादा ना बच्चों के कपड़े काफ़ी महंगे आते हैं। तो ये जो मेरे, मैं आपको रेंज थोड़ा थोड़ा जो जिसका मुझे पता है याद है वो दिखाती जाती हूँ, नहीं तो फिर बिल में लिखा रहता है। फिर आ, ये पैंट थी अनमोल की, पंद्रह पंद्रह सौ की पैंट थी, और हज़ार ग्यारह ग्यारह सौ की मेरे ख्याल से शर्ट थी ये। तो बहुत ज़्यादा महंगाई है बच्चों के कपड़े पर। और ब्रांडेड चीज़ अच्छी चीज़ देखो होती है ना तो वो महंगी तो होती है। तो ये दो पैंट हैं इसकी, दो शर्ट हैं, तो ये बहुत अच्छी है, कंफर्टेबल है और मुझे तो बहुत अच्छी लगी। तो यहाँ अनमोल बार बार आ रहा था देखने के लिए, बच्चों को रहता है ना <laughs> उसके तो उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ, ये है मेरे सूट। तो ये वाला जो सूट है ना गाइस, ये जो दो सूट थे मेरे पार्टी वेयर के हिसाब से, तो ये मम्मी ने दिलाए थे बाईस बाईस सौ रुपये के पड़े थे। ये वाला बाईस सौ रुपये का जो मुझे इतना अच्छा लगा था ना, पहली बार में पसंद आ गया था। मतलब बहुत सारे निकाल के जैसे रखे हो तो बहुत कस्टमर थे। मैं वहाँ का अगर आपको वीडियो दिखाती ना आप तो आप सच में यार इतना कलेक्शन अच्छा था ना, ये भी लो वो भी लो, सब चीज़ के लिए मन कर रहा, पर मुझे ये इसमें यही पीस बचा था, मुझे फाइनली बहुत पसंद आया था ये वाला।
तो उसके बाद ये कलर तो मैं शायद इस वाले सूट को शायद मैं करवा चौथ पे ट्राई करूँ। मेरा करवा चौथ का काम ही बन गया क्योंकि बेटी छोटी है तो साड़ी वाड़ी ना कैरी करने में बहुत परेशानी होगी। और एक है ये तो अभी फ़िटिंग विटिंग तो नहीं कराई है, लेकिन मैंने इनको डाल के देखा ना तो फ़िटिंग कराने की ज़्यादा ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन मुझे ना थोड़ा सा एकदम लूज़ चीज़ पसंद नहीं आती, थोड़ा अच्छे से हो, ज़्यादा टाइट भी ना हो, ज़्यादा ढीला भी ना हो, मीडियम मुझे थोड़ा पसंद आता है। तो बस ये था सोलह सौ के समथिंग था ये, वो पिंक वाला बाईस सौ, ये सोलह सौ सत्रह सौ ऐसे ही था मतलब। और ये थे दो डे डेली यूज़ के लिए मम्मी ने दिलवाए थे कुर्ते, जो ये भी मम्मी के पसंद के मैं मतलब मुझे सब कुछ मम्मी के पसंद का आता, मुझे चॉइस करना नहीं आता। मेरी मतलब मेरी अब भांजियों की शादी है तो उसमें भी ना हमको कुछ ले जाना है ना कपड़े वपड़े तो मेरे हस्बैंड मेरे साथ जाते हैं। मैं अपने आप से ये भी नहीं हूँ कि मैं ख़रीद के ले आऊँ, क्योंकि मेरी चॉइस इतनी अच्छी नहीं है। मैं सिर्फ़ कलर चमक दमक पे मर जाती हूँ। और ये है मेरी लाडो का, अरे ये तो बहुत अच्छा लगा था। ये तो हाँ मतलब पुतले पे ही टंगा हुआ था तो हमें एकदम इसका कलर वलर सब अच्छा आ गया था। और फिर ना इसको हम इस हिसाब से लेके आए कि अगली बार तक मतलब ना मुझे ना बच्चे के ऐसे कपड़े पसंद आते हैं कि बच्चे ठीक ठाक पहने, और ये नहीं है कि भैया थोड़ा सा बड़ा ले लो अगले साल भी काम आ जाएगा। मेरी मम्मी भी इन चीज़ों को वो करती है और मैं भी बहुत ज़्यादा वो करती हूँ। मैं चीज़ ऐसी लो जो बच्चा अच्छे से पहन पाए, अगले साल का क्या जाने यार, अगले साल अगले साल देखा जाएगा। तो उसके बाद मैं दिखाती हूँ आपको मेरे हस्बैंड जी के कपड़े। एंड गाइस आप देख लीजिए मेरे हस्बैंड गए भी नहीं थे तब भी मेरे मम्मी ने अपने दामाद के लिए कपड़े भेजे हैं। कौन भेजता है ऐसे अपने दामाद के लिए जाके दामाद गया भी नहीं हो। तो यहीं से आप पता सोच लीजिए कि मेरे मायके वाले कैसे हैं। तो इसलिए जो लोग कमेंट कर जाते हैं ना फालतू वाले, तो उससे सोच लिया करो भाई, जो चीज़ दिखती है हर किसी का घर एक जैसा नहीं होता। आप अपने अपनी फैमिली का या किसी और की फैमिली का दिख के ऐसे किसी को जज नहीं कर सकते ना। आप दस पाँच मिनट की वीडियो में क्या किसी को जज कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद हाँ, उसके बाद ये मैं मम्मी ने दिलाई थी मुझे दो कॉटन की बेडशीट, क्योंकि यहाँ जहाँ मैं रहती हूँ ना एटा में, यहाँ पे इतना अच्छा कपड़ा नहीं मिलता है। तो बेडशीट ये लेके भी आ रखे थे, पर वो चीज़ मुझे नहीं अच्छी लग रही थी, कपड़ा ही अलग था। तो यहाँ पे ये बेडशीट थी कॉटन की, बहुत ही लंबी चौड़ी हैं, बहुत अच्छी हैं। तो गाइस देखो जाते जाते पूरे मार्केट में शॉपिंग कर ली थी। फिर मम्मी ने बोला कि अनु चलो एक चूड़ा दिलाती हूँ। तो मैं तो मम्मी, मैंने बोला मम्मी चूड़ा मेरे पास हैं ऑलरेडी, मेरे पास दो रखे हुए हैं। तो मम्मी ने बोला नहीं, वो आजकल जो नया चल रहा है अनु वो दिलाती हूँ। तो ये देखो फिर एक बिंदी का पत्ता पसंद किया था, मम्मी नहीं करा था मेरे लिए, मैं कुछ नहीं बोलती हूँ घर पे। तो मैंने कभी ओए मम्मी मेरी बिना कहे मेरी फैमिली, मेरे मम्मी भाई सब समझ जाते हैं। और ये दो कंगन मम्मी ने डेली यूज़ किए, ये तो मना करते करते मैंने मम्मी बहुत सारे कंगन है मेरे पास, हाँ दुकान थोड़ी ना लगानी है। फिर भी मम्मी ने नहीं ये बहुत अच्छा चलेंगे, ट्रेंड में चल रहा है, अच्छा ले जा। <laughs> तो ये चूड़ा है जो आजकल सच में ट्रेंड में चल रहा है। और ये गाइस मुझे पड़ा था पंद्रह सौ के आसपास का था, काफ़ी अच्छा है। और ये डिब्बा में भी बहुत अच्छा लग रहा है, तो इसको भी ये मुझे बहुत पसंद आया था। चलो इसको भी पहनते हैं करवा चौथ पे, देखते हैं क्या प्लान बनता है। लेकिन फ़िलहाल तो मेरा प्लान यही है कि मैं करवा चौथ पे सूट ही डालूँगी।
है मेरे परिवार वालों ने, मेरी मम्मी ने, मेरे भाई ने, मेरी भाभी ने। तो मैं कभी, मैंने अपने घर पे कभी कोई चीज़ मांगी नहीं है कि मुझे ये चाहिए, वो चाहिए। लेकिन हाँ मुझे मिलता है इतना कि मैं तारीफ़ नहीं कर रही हूँ। मुझे लाड़, प्यार, दुलार, मान, सम्मान, ये कपड़े लत्ते तो एक चीज़ अलग हो जाती है। लेकिन मैं सच बताऊँ ना, मेरी फ्रेंड्स भी बोलती हैं कि काश तेरा मायका हमारा होता, तेरा जैसा मायका अगले जन्म में हमको मिले, ऐसे बोलती हैं। तो आप इसी से समझ जाइए कि जब वो सब ऐसे बोलती है तो क्या होगा, कैसा है मेरा घर और मैं कैसी हूँ।